दोस्तो 90's के दसक की कोई भी cassette यदि हम उसको देख लेते हैं तो हम कुछ समय के लिए वही audio cassette वाले जमाने में लोट जाते हैं कहीं न कहीं जब हम इनी audio cassette से गाने सुनकर बढ़े हुए हैं उनी में से एक cassette है आज हम जिसका रिब्यू करने वाले हैं फिल्म का नाम है God and Gun जी हाँ God and Gun राजकुमार साब इस फिल्म में मुख को भूमी काओं मैं थे गाने बहुत ही अच्छे थे अभी आपको ये cassette भी दिखाऊंगा और साथ मैं गानों की जलकियां भी शुनाऊंगा 1995 की एक बहुत ही प्यारी ओडियो कैसिट आज के वीडियो में आपको देखने को मिलेगी तो वीडियो एंड तक देखना अच्छा लगे तो लाई जरू करना तो चली आज का ये वीडियो शुरू करते हैं और करते हैं God and Gun अडियो कैसिट का म्यूजिक भरा रिब्यू तो फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं कि God and Gun फिल्म की हमारे पास सिर्फ एक ओडियो कैसिट है वो भी दोस्तों Master ओडियो कैसिट है इस फिल्म में अभी कुमार सानु साब के कुछ बहुती प्यारे प्यारे गाने थे अभी आपको थोड़ी देर बाद इसी ओडियो कैसिट वाली एकदम ओरिजिनल माश्टर कैसिट यहां पर आप यहां पर आप God और गन फिल्म की ऑडियो कैसिट का पोश्टर देख सकते हैं राजकुमार साब का फोटू देख रहा होगा और जैकी सराब जी का फोटू भी देख रहा होगा और यहां पर लेखा है के भी पिक्च् समीर साब एबं पागल आदिलाबादी ने इधर देखने पर बी एमबी का लोगो देखने को मिलेगा और यहां पर लेखा है गौड एंड गन ठीक है और बैक साइड में देखने पर इस ओडियो कैसेट में छे गाने दी हुए हैं गाने बहुत ही प्यारे थे अभी आपको सकते हैं दो 1995 की पैकिंग है यह मास्टर कैसेट और जो मेरी रिब्यू वाली कैसे होती है वो सेल के लिए नहीं होती कई दर सक कमेंट करते हैं कि यह कैसेट हमको दे दो तो यह सेल के लिए नहीं होती है यह सिर्फ रिब्यू के लिए होती है आपको दिखाने के लिए यहां भी है तीन गाने लिख सकते हैं और यहां पर लिखा है BMB और सारी कंपनी का एड्रेस भी यहां पर मेंसन किया हुआ है यह साइडे है यहां पर भी गौड और गन तीन गाने और BMB का लोगों आप देख सकते हैं कैसिट की रील अभी भी नई है और भैतरी चलती है दोस्तों ज लिए कबर देख लेते हैं यदि हम कबर देखें तो इस पिरकार का कबर रहें गौड एंड गन और यो कि आप देख भी सकते हैं और यहां पर हमको को मिल जाएगा आशिक मस्ताने का यदि आपको आशिक मस्ताने का मूजिकल टेलर देखना है तो मेरे चैनल पर उपलब्ध है और आगे मैं इस आदियो का का रिब्यू भी करूँगा क्योंकि मेरे पास लगबक बहुत सारी कैसेट है उनमें आशिक मस्ताने भी है ठीक है तो आप बेट कर सकते हैं इस कैसे कबर देख लिया बैक साइड में देखने पर हम यहां पर क्या देखने को मिल जाता है गौड और गन डारेक्टर बाय वर्जस्ते नेताओं की डगर पे काने को लेका है पागल आदिलाबादी ने और गाया है अब जीत बट्टाचारिये एबं अरुन बक्सी ने साइड का दूसरा गाना है तू मेरी इबतदा है इसको आने को गाया है कुमार सानु साभ ने साइड एक तीस्त्रा गाना है बन गई बन गई इस गाने को गाया है पूर्नेमाने चलिए साइड वी की बात कर लेते हैं तो साइड वी का पहला गाना है तू मेरी इबतदा है इस गाने को को गया है साधना सरगमने साइडवी का दूसरा गाना है आया था ढूंड़ने गाने को गया है कुमार सानु एबं साधना सरगमने साइडवी का लाश्ट तीसरा गाना है सब कहने लगे और गाने को गया है उधित नारायन एबं साधना सरगमने तो अभी हमने आपको गौड और गन फिलिम के च्छह गाने पढ़कर सुनाए और च्छही गानों की इसी ऑडियो केशिट से जलकिया सुनाई तो उमीद करता हूं जलकिया सुनकर आपको वह पुराना भूला भूसरा जमाना याद आ गया होगा अब आप मुझे कमिंट प्रेंट तक ही गाने सुनाता हूं क्यों को यूटूब पर बहुत ज्यादा कॉपी राइट का लफड़ा रहता है यदि कॉपी राइट का लफड़ा ना होता दोस्तों तो मैं आपको लगवग एक मिनिट से जादा गाना सुना तो आपको भी अच्छा लगता लेकिन सब्सक्राइब के रिब्यू से गानों की जलकियों से पूरी जरूर हो जाती होंगी तो मुझे कमेंट सेक्षेन बताना कि गौड और गन फिलिम का आपको सबसे ज्यादा कौन सा गाना पसंद आया कोई यादा जुड़ी हुई है तो भी आप हमारे साथ सेयर कर सकते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ने किया है वो सब्सक्राइब कर लेना लेकिन नौटिफिकेशन बैल को औल परदावा लेना तो चलिए मिलते हैं फर सन 1995 में आई किसी अगली और यो कैसिट के रिब्यू के साथ कल सामके साथ बज़े जब तक के लिए आप सुनते रहे नाइ